मैं आर के विद्यार्थी, आप सभी का science world edu में स्वागत है। आज के इस क्लास में हम लोग class 11 के सेकेंड बुक स्नैपशॉट की पहली जो कहानी है the summer of the beautiful white horse, उससे रिलेटेड जितने भी mcqs हैं उसको आज हम लोग कंप्लीट करेंगे। और ये mcqs class 11 के जो फाइनल एग्जाम होने जा रहे हैं term 1 एंड term 2, तो term 1 में इस चैप्टर को शामिल किया गया है और यह चैप्टर्स जो है वह परीक्षा के दृष्टिकोण से काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो पूरे सेशन में, इस पूरे वीडियोज में हमने वैसे 40 प्रश्नों को कलेक्ट किया है जो प्रश्न प्रायः परीक्षा में पूछी जाती रही है term 1 या फिर फाइनल एग्जामिनेशंस के दौरान में। ठीक है, तो पूरे सेशन में हम लोग चलते हैं कि वो, वह सब्जेक्ट, वह क्वेश्चंस कौन सा होगा और उस क्वेश्चंस का सही आंसर क्या होगा, ये सारा चीज़ मैं आपको वन बाय वन बताते चलूँगा। आप वीडियो के अंत तक टिके रहेंगे तो आप 40 प्रश्नों को भली भांति कमांड कर लेंगे, इसे रटने की आवश्यकता आपको नहीं होगी, है ना। तो चलते हैं, बिना कोई लेट किए हुए आपको प्रश्न की तरफ ले चलते हैं। आप देख पा रहे होंगे कि जो पहला प्रश्न है वह कहता है कि Murad was sitting on a beautiful, है ना। तो कहता है कि जो मुराद है, अब यहाँ पर मैं बातचीत करूँ, अगर मैं स-, कोशिश करूँ ये समझाने की तो आप समझ पाएंगे कि यहाँ पर दो नाम है, ठीक है। एक नाम है आरम और मुराद। आरम और मुराद दोनों ही कजन है, मीन्स चचेरा भाई है। और यहाँ पर जो कहानी लिखी गई है वह आरम के बचपन की कहानी है, आरम के बचपन की कहानी है। और उस दौरान क्या था कि ये लोग एक ऐसे परिवार से बिलोंग करता था जो काफ़ी गरीब था, लेकिन ट्रस्ट और ऑनेस्टी, ट्रस्ट और ऑनेस्टी इसका प्रतीक था, ठीक है। तो कहता है कि Murad was sitting on a beautiful, कहता है मुराद जो है वह एक बहुत ही ब्यूटीफुल मतलब सुंदर, किस पर बैठा हुआ था, किस पर बैठा हुआ था, ठीक है। तो मुराद जो है वो एक वाइट हॉर्स पर बैठा हुआ था। ऑप्शन ए जो है इसका आंसर है। Question number 2, no members of the Garoghlanian family could be a, कहता है कि गेरोगलेनियन परिवार का कोई भी सदस्य क्या नहीं हो सकता था, तो गेरोगलेनियन परिवार का कोई भी सदस्य चोर नहीं हो सकता था, option C. Question number 3, Murad got off the, है ना, मुराद कहता है किससे उतर गया, तो मुराद हॉर्स से उतर गया, ऑप्शन डी। अगला सवाल कहता है question number 4, Murad was sitting under a, कहता है कि मुराद जो है वह बैठा हुआ था किस पेड़ के नीचे, किस पेड़ के नीचे। तो आपको मैं बता दूं कि जिस पेड़ के नीचे वो बैठा हुआ था उस पेड़ का नाम था पीच ट्री। कौन सा tree? Peach tree, option A. Question number 5, the, the फिर से ब्लैंक स्पेस देता है, स्टडीड द हॉर्स ईगरली, कहता है कि कौन है जिन्होंने घोड़े को बहुत सी उत्सुकतापूर्वक स्टडी किया, बहुत ही उत्सुकतापूर्वक स्टडी किया। तो वह जो घोड़े को बहुत उत्सुकतापूर्वक देखा नहीं, वह व्यक्ति कौन था, तो वह फार्मर था, option A, option A. Question number 6, the farmer looked into the, है ना, ब्लैंक स्पेस आपको दिखता ऑफ द हॉर्स, कहता है कि जो फार्मर है वह घोड़े का क्या देख रहा था, घोड़े का क्या देखा, किसमें उन्होंने देखा, ठीक है, तो घोड़े के माउथ में देखा, किसमें देखा, mouth, option A.
अगला सवाल क्वेश्चन नंबर सेवन कहता है आई वॉक्ड, आई वॉक्ड मतलब मैंने टहला, फिर से ब्लैंक स्पेस कहता है miles to get here John Byro said. कहता है जॉन बायरो ने क्या कहा, जॉन बायरो ने क्यों कहा कि वह कितना माइल्स क्या किया है, वॉक किया है। तो जो जॉन बायरो था वह जब आया था खोसरो के घर तो उन्होंने बताया कि मैं बहुत सारा डिस्टेंस तय करके आया हूँ और वह डिस्टेंस जो है वह कितने माइल्स के बराबर है, टेन माइल्स। कितना miles, ten miles, option D. Question number eight, he said in, उन्होंने कहा blank space it is a horse, है ना, इट इज अ हॉर्स। तो देखेंगे ही सेड इन, तो कौन सी भाषा में उन्होंने कहा कि यह एक घोड़ा है, है ना, कौन सी भाषा में उन्होंने कहा, तो जिस भाषा का इस्तेमाल किया था जॉन बायरो ने वह आर्मेनियन भाषा का। कौन सी भाषा का, आर्मेनियन भाषा का। चलिए question number nine, Murad, Murad blank space when they rode. कहता है कि मुराद जब घोड़े को राइड कर रहा था तो वह क्या कर रहा था, वह सैंग कर रहा था, मीन्स गा रहा था। Question number ten, are you inviting a member of Garoghlanian family to, है ना, कहता है कि क्या आप गेरोगलियन फैमिली को इन्वाइट कर रहे हैं, निमंत्रण दे रहे हैं, क्या करने के लिए, चोरी करने के लिए, option A. Question number eleven, tooth for, है ना, डैश ही सेड, है ना, तो कहता है किन्होंने कहा टूथ फोर और उसके आगे, इसके आगे क्या फिलअप होगा, तो याद करिए टूथ फोर टूथ कहा गया था, टूथ फोर टूथ, है ना। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, नेक्स्ट वन कहता है कि ब्लैंक स्पेस आपको मिलता है day John Byro my cousin Murad said, है ना, तो किन्होंने कहा, किन्होंने कहा आपका जॉन बायरो से कि आज का जो दिन होगा वह क्या होगा, मीन्स किन्होंने ग्रीट किया। सिंपल सा बात समझिए कि मुराद ने, माई कजन मुराद ने जॉन बायरो को ग्रीट किया और ग्रीट करने के लिए उन्होंने कौन से शब्द का इस्तेमाल किया, गुड डे का। किसका, गुड डे का। चलिए अगला सवाल, he walked the horse quietly to the barn of a deserted, है ना, कहता है कि जो घोड़ा होता था उस घोड़े को ले जा करके क्या कर दिया जाता है, एक डिजर्टेड बार्न, खलिहान में बांध दिया जाता था। तो जो डिजर्टेड वाइन, डिजर्टेड खलिहान जो होते थे वह किसका होता था, वाइन आर्ट का। किसका होता था, वाइन आर्ट, ऑप्शन बी। अगला सवाल चलते हैं हम लोग और कहता है Aram was a boy of, Aram की उम्र कितनी थी, तो आरम की उम्र नाइन वर्ष था। कितना था, नाइन वर्ष। Question number fifty, Murad wake Aram at, कहता है मुराद ने आरम को कितने बजे उठाया सुबह में, तो मुराद ने आरम को सुबह के चार बजे उठाया, option B. Question number sixteen, stealing a horse for a ride could not be called, कहता है एक घोड़े की चोरी करना क्या नहीं कहलाएगा, स्टीलिंग नहीं कहलाएगा, स्टीलिंग नहीं कहलाएगा। याद करिए, कहता है कि जब तक किसी वस्तु को चोरी करके बेच नहीं दिया जाए तब तक स्टीलिंग नहीं कहलाता। इस तरीके से इसका सही जवाब क्या होगा, ऑप्शन ए स्टीलिंग। नेक्स्ट अगला सवाल हमारे पास है जॉन बायरो वाजे, जॉन बायरो कौन था, तो याद करिए कि जॉन बायरो जो था वो एक किसान था, option A. Question number eighteen, uncle Khosrow was a, अंकल खुसरो जो था, है ना, वाज ए। अब समझिए कि यहाँ पर ऑप्शंस आपको मिलता है चार, कितना? चार। तो कहता है कि खुसरो अंकल के बारे में हम लोग समझिए कि खुसरो अंकल के बारे में कहानी में हम लोग चर्चा किया गया था कि वह थोड़ा सा क्रेजी टाइप का इंसान थे, सनकी टाइप के इंसान थे, दीवानापन पागलपन की बातचीत हम लोग करें तो खो-, uncle Khosrow was a crazy fellow. क्या था? Crazy fellow, option B. Question number 18, John Byro saw, कहता जॉन बायरो ने देखा, क्या देखा? ठीक है, नहीं किसको देखा, क्या देखा? अगर हम लोग बातचीत करें तो जॉन बायरो ने जो देखा वह क्या था कि बच्चा जो है, जो बच्चा है वह बच्चा बैठा हुआ था और वह बच्चा का नाम क्या था? आरम एंड मुराद। आरम और मुराद किस पर बैठा हुआ था? वाइट हॉर्स पर बैठा हुआ था। ये किन्होंने देखा? जॉन बायरो ने देखा। ठीक है, question number 20, the story is related to Aram's. कहता है कि जो कहानी हम लोग पढ़े हैं कि यह कहानी आरम से रिलेटेड है, तो आरम के किस चीज़ से रिलेटेड है? तो आरम के बचपन से रिलेटेड है। किससे? चाइल्डहुड से, ऑप्शन ये। Question number 21, the story the summer of the beautiful white horse is written by. कह रहा है जो कहानी हम लोग पढ़ रहे हैं या जिस कहानी के बारे में चर्चा किया गया है the summer of the beautiful white horse, यह किसके द्वारा लिखा गया है? तो यह लिखा गया है विलियम श्रोयन के द्वारा, option A. Question number 22, where did Aram and Murad hide the stolen white horse. कहता है कि आरम और मुराद जो है वो अपने चुराए गए घोड़े को कहाँ पर छुपाता था, कहाँ पर छुपाता था? नहीं तो हम लोग, अ, या ऊपर में भी चर्चा किए हैं इन सवालों का कि वह जो छुपाने का जो काम करता था वह एक डिजर्टेड वाइट आर्ट में करता था, और ये कौन था? ऑप्शन बी जो है जवाब है इसका। Question number 23, one day at 4 in the morning, कहता है एक दिन सुबह के 4 बजे the narrator heard a tap on the window of his room. तो एक दिन सुबह के 4 बजे नरेटर है, कथाकार है, वह क्या करता है कि दरवाजे पे टैपिंग का मतलब थपथपाने की आवाज़ वो सुनता है। Who was there outside the window, कहता है खिड़की के बाहर कौन था? तो खिड़की के बाहर आपको समझ में आ गया होगा कि खिड़की के बाहर जो इंसान था, है ना, वह इंसान कोई और नहीं, उसका कजन मुराद था। ऑप्शन बी जो है इस सवाल का जवाब है। Question number 24, what were the hallmarks of the Garoghlanian tribe. हम लोग चर्चा कर चुके थे लेसन को स्टार्ट करते वक्त ही कि जो गेरोगलियन परिवार था वह ट्रस्ट और ऑनेस्टी का प्रतीक था, इसलिए ऑप्शन सी जो है इस सवाल का सटीक जवाब है। Question number 25, what according to Aram was his first longing. कहता है कि अगर हम बातचीत करें आरम के अनुसार, आरम के अनुसार उसकी पहली इच्छा क्या थी, उसकी पहली की इच्छा क्या थी? तो उनकी पहली इच्छा ये थी कि वह घुड़सवारी कर सके। क्या कर सके? घुड़सवारी कर सके। इट मीन्स ऑप्शन जो सी है वह सही जवाब है, to ride a horse. Question number 26, question number 26 कहता है वेयर डिड आरम लिव। आरम कहाँ पर रहता है, रहता था, आरम कहाँ पर रहता था? तो आरम जिस जगह पर रहता था उस जगह का नाम यहाँ पर देखेंगे कि चार ऑप्शंस आपको दिखते हैं और आरम जिस जगह पर रह रहा है उसका नाम है at the edge of the town on Walnut Avenue, है ना। ऑप्शन डी जो है इस सवाल का जवाब है। अगला सवाल, why could not couldn't Aram believe when he saw Murad with the horse. कहता है कि आरम को यह विश्वास क्यों नहीं हुआ, वह क्यों नहीं विश्वास कर सका कि मुराद को जब उन्होंने घोड़े पर देखा। तो याद करिए कि जो घेरोगलिन परिवार थे वो लोग क्या थे, काफ़ी गरीब परिवार थे जिसके बस की बात नहीं थी घोड़े को खरीदना, इसीलिए आरम जो है वह विश्वास नहीं कर पाता है कि यह मुराद का घोड़ा होगा। ठीक, तो कारण क्या है कि उसका जो परिवार है या फिर उसकी जो जनजाति है वह क्या था, मीन्स पुअर था, because they were poor to afford a horse. नहीं, इतना गरीब था कि वह एक घोड़े को खरीद नहीं सकता था। Question number 28, how does Aram describe the horse. Aram ने घोड़े को किस तरीके से डिस्क्राइब किया है, वर्णन किया है? तो आरम ने घोड़े को मैग्निफिसेंट भी कहा है, ब्यूटीफुल वाइट हॉर्स भी कहा है एंड लवली भी कहा है। इट मीन्स ऑप्शन सी जो है इस सवाल का सही जवाब है। Question number eight twenty nine, Murad was considered the natural descendant of his. कहता है कि मुराद जो था वह भी एक जो है ना नेचुरल डिसेंडेंट था, मतलब कह सकते हो माना जाता है, मुराद को माना जाता है कि वह एक नेचुरल डिसेंडेंट है। किसका? वह अंकल का, अपने अंकल का जो गुण है क्रेजीपन का, ठीक है, वह क्रेजीपन का गुण किसमें चला गया है? मुराद में। और वह क्रेजीपन जो था, इरिटेट, इम्पेशेंस के जो गुण थे वो किसमें थे? अंकल में। किसमें? अंकल। तो 29 का जो सही जवाब होगा वो क्या होगा? B. Question number 30, how would you describe uncle Khosrow. कहता है कि अंकल खुसरो को आप कैसे डिस्क्राइब करेंगे? तो आप याद करिए कि अंकल खुसरो जो थे वो हॉट टेम्पर्ड थे, इरिटेबल थे, इम्पेशेंट से, इम्पेशेंट थे एंड इस तरीके से ये तीनों गुण उसके पास था, इसीलिए ऑप्शन बी जो है इस सवाल का सही जवाब है। Question number 31, what did uncle Khosrow do to stop anyone from talking. कहता है कि खुसरो अंकल जो थे वह क्या बोल करके, क्या बोल करके या क्या करके दूसरे को चुप करा देते थे, शांत करा देते थे, बाय शाउटिंग एट देम, है ना, उस पर चिल्लाते थे जोर से और उनकी जो चिल्लाहट थी इसको सुन करके अगला क्या हो जाता था, शांत हो जाता था। Question number 32, what was uncle Khosrow customary line. कहता है कि अंकल खुसरो का कस्टमरी लाइन क्या था? तो याद करिए वह बात बात पर हमेशा बोला करते थे, it is no harm, pay no attention to it. Option D जो है सही जवाब है। Question number 33, when Aram rode the horse alone it ran down the road to the. कहता है कि जब आरम अकेले घुड़सवारी कर रहा था तो घोड़ा जो है सड़क से उतर गया और किधर चला गया, किधर चला गया? तो याद करिए कि जब वो उतरा घोड़ा तो वाइन आर्ट की तरफ में चला गया। किसकी तरफ चला गया? वाइन आर्ट। नहीं, तो इस तरीके से 33 का जो सही जवाब है वो क्या है? ऑप्शन ए। नहीं, चलिए अगला सवाल, what sort of a of an understanding did Murad mention with the horse. कहता है कि मुराद ने किस तरह का अंडरस्टैंडिंग का मेंशन किया है कहानी में? तो मुराद बोला था कि हम घोड़े के साथ बेहतर रिलेशन बना चुके हैं क्योंकि हम सिंपल एंड ऑनेस्ट हैं, सिंपल एंड ऑनेस्ट हैं। ऑप्शन बी। 35 नंबर सवाल कहता है John Byro learn to speak Armenian out of. तो कहता है जॉन बायरो जो किसान था, फार्मर था, जिसके घोड़े को चुराया था मुराद ने, वह आर्मेनियन भाषा जान, जानता था, बोलने के लिए सीख लिया था। कारण क्या था कि वह अकेले छू-, अकेले छूट गया था, अकेले बच गया था और इस कारण से लोगों से बातचीत करने के लिए वो कौन सी भाषा को सीख गया था?
आर्मेनियन को। ऑप्शन डी जो है सही जवाब है। ठीक है, एक्चुअली वो असरियन था और बाद में वो बाकी लोग असरियन चले गए थे और ऐसे स्थिति में ये यहाँ रुक गया था आर्मेनिया में, और इसीलिए उन्होंने कौन सी भाषा सीख लिया था? आर्मेनियम। तो अकेले रुकने की वजह से हम लोग क्या बोल रहे हैं? लोनलीनेस। चलिए अगला सवाल 36, for how long did Murad have the horse before Aram got to know about it. कहता है कि आरम को जब पता चला कि मुराद जो है वो घुड़सवारी कर चुका है तो वह कितने दिनों से घुड़सवारी कर रहा था, कितने दिनों से वो घुड़सवारी कर रहा था। For how long did Murad have the horse before Aram got to know about it, है ना। तो वह कितना समय था? एक महीने पहले से, एक महीने पहले से, एक महीने से मुराद जो है घुड़सवारी कर रहा था। Question number 37, I have a way with farmers who says it to whom. कहता है कि उन्होंने कहा कि मुझे फार्मर के साथ डील करना आता है, बातचीत करना आता है, नहीं तो कहता है कि I have a way with farmer who say it to whom. और यह बात किन्होंने किससे कहा, किन्होंने किससे कहा? तो मुराद ने, मुराद ने किससे कहा? मुराद ने आरम से कहा, मुराद ने आरम से कहा। इट मीन्स ऑप्शन डी जो है वह सही जवाब है। क्वेश्चन नंबर 38 की तरफ बढ़ते हैं और कहता है after the horse was, after the horse was stolen and return it become. कहता है कि घोड़े को जब चुराया गया और उसे जब रिटर्न किया गया तो जो घोड़ा था वह क्या हो गया था? तो घोड़ा ज़्यादा स्ट्रांग हो गया था एंड बेटर टेम्पर्ड हो गया था, बहुत ज़्यादा सुंदर दिख रहा था, हष्ट पुष्ट हो गया था। Question number 39, quiet man quiet your horse has been return who said this. कहता है शांत हो जाओ मैन, शांत हो जाओ, ये बात किन्होंने कहा है? नहीं तो ये बात किन्होंने कहा है? अंकल खुसरो ने, अंकल खुसरो ने, option C. Question number 40, who is the narrator of the story the summer of a beautiful white horse. कहता है कि इस कहानी के लेखक कौन हैं? तो इस कहानी के लेखक हैं विलियम श्रोयंस, विलियम श्रोयंस। इस तरीके से इस चैप्टर से जो मोस्ट इंपॉर्टेंट mcqs थे उसको हमने कवर किया। उम्मीद है कि यह वीडियोज़ आपको काफ़ी पसंद आया होगा। इसी तरह के वीडियोज़ का पूरी तरह से बेनिफिट लेने के लिए या फिर सारे सवालों का जवाब जानने के लिए आप चे-, आप चैनल पर बने रहें। समय-समय पर आपको हर एक अपडेट्स मिलता रहेगा। और मैं बता दूं कि इसी चैनल पर आपको क्लास 11 एंड क्लास 12 के हर एक विषयों का कंप्लीट पैकेज, कंप्लीट सॉल्यूशन यहीं पर मिलेंगे। आपको इस चैनल पे फिजिक्स भी मिलेंगे, केमिस्ट्री भी मिलेंगे, मैथमेटिक्स भी मिलेंगे, बायोलॉजी भी मिलेंगे, इंग्लिश भी मिलेंगे, इकोनॉमिक्स भी मिलेंगे एंड कंप्यूटर साइंस भी मिलेंगे। तो आप अगर क्लास 11 या 12 के स्टूडेंट हैं तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ अपने दोस्तों को ज़रूर शेयर करें। बहुत बहुत धन्यवाद।